सोहन और शेर की कहानी सोहन नामक एक व्यक्ति रोम के समराथ का गुलाम था एक दिन वह स्वयम पर होने वाले जुल्मों से तंग आकर महल से भाग गया और जंगल में जाकर छुप गया जंगल में उसका सामना एक शेर से हुआ जो घायल अवस्था में था और बार-बार अपना पंजा उठा रहा था कहले तो सोहन दरा लेकिन फिर सहर दैता देखाते हुए वो शेर के पास गया शेर के पंजे में कांटा चुभा हुआ था उसने कांटा निकाला और कुछ दिनों तक घायल शेर की देखभाल की सोहन की देखभाल से शेर ठीक हो गया आभार में वह सोहन का हाथ चाटने लगा फिर चुप चाप अपनी गुफा में चला गया इधर समराथ के सैनिक सोहन को धूंद रहे थे आखिर एक दिन वह पकड़ा गया उसे समराथ के सामने पेश किया गया समराथ बहुत नाराज था उसने सोहन को भूखी शेर के सामने फेख देने का आदेश दिया जिस दिन सोहन को शेर के सामने फेखा जाना था उस दिन एक मैदान में रोम की सारी जनता हिकत्था हुई सब के सामने सोहन को भूखी शेर के पिंजरे में फेक दिया गया सोहन डरा हुआ था उसे मौत सामने देख रही थी वो ही इश्वर को याद करने लगा शेर सोहन की ओर बढ़ा सोहन पसीने पसीने हो गया शेर सोहन के पास आया डर के मारे सोहन ने अपनी आँखे बंद कर ली लेकिन ये क्या सोहन को मारने के स्थान पर शेर उसका हाथ चाटने लगा समराथ हैरान था सारी जनता हैरान थी और सोहन भी अन्तत सोहन समझ गया की हुँ ना हो ये वही शेर है जिसकी घायल अवस्था में उसने देख भाल की थी वह सोहन को पहचान गया था वह भी शेर को पुछकारने लगा और उसकी पीट पर हाथ फैरने लगा ये देख समराथ ने सैनिकों को सोहन को पिंजरे से बाहर निकालने का आदेश दिया उसने सोहन से पूछा तुमने ऐसा क्या किया कि शेर तुम्हें मारने के स्थान पर तुम्हारा हाथ चाटने लगा सोहन ने उसे जंगल की घटना सुना दी और बोला महाराज जब शेर घायल था तब मैंने कुछ दिनों तक ही इसकी देख भाल की थी इस उपकार के कारण इसने मुझे नहीं मारा लेकिन आपकी सेवा तो मैंने बरसों की है इसके बावजूद आप मेरी जान ले रहे हैं समराग का दिल पसीज गया उसने सोहन को आजाद कर दिया और शेर को भी जंगल में छुड़वा दिया सी, सबके प्रती सहरिबैता का भाव रखो फिर चाहे वो मनुश्य हो या पशू जो आप पर उपकार करें उसके प्रती सदा प्रितग्यर हो तो दोस्तों आप सब को या तहानी कैसी लगी आप हमें कॉमेंट करके बताएं और अगर आप को यह वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक करना ना भूले और ऐसे ही वीडियो को देखते रहनी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर इसके बेल आइकन को भी आउन कर दें जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियो का नाटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके मिलते हैं आपको अगले एक और नेक रुमांचक कहानी के साथ तब तक के लिए बाई बाई